तो जंग शुरू हुए आज बारहवां दिन है। यूक्रेन की जानिब से भी तमाम तरह के दावे किए जा रहे हैं। रूस तो दावे कर ही रहा है, लेकिन यूक्रेन की फजाइया ने कहा है कि जब से जंग शुरू हुई है, यानी बारह दिन होते होते यूक्रेन ने बावन फाइटर जेट्स को तबाह कर दिया है रूस के, साथ ही उनहत्तर हेलीकॉप्टर्स को भी तबाह और बर्बाद कर दिया है। ये भी कहा यूक्रेन ने कि अपने पायलट्स और अपने फौजियों की मदद से यूक्रेन ने रूस का ये बड़ा नुकसान किया है। इस बीच आपको बता दें कि रूस और यूक्रेन की जंग के बीच तीसरे दौर की मुज़ाकरात अब खत्म हो चुकी है। मीटिंग को लेकर रूस का कहना है कि मीटिंग का कोई मुस्बत नतीजा नहीं निकल सका। साथ ही रूस ने कहा है कि अगले दौर की मीटिंग का भी कोई नतीजा नहीं निकलेगा, इसकी कोई खास उम्मीद नहीं है। दोनों ममालिक के बीच जंगबंदी को लेकर आज ये मीटिंग, गुज़िश्ता रोज ये मीटिंग हुई थी और इस बातचीत में मुज़ाकरातकारों ने ह्यूमन कॉरिडोर के जरिए लोगों तक रसद पहुंचाने को लेकर मुस्बत चर्चा की। यूक्रेन के सदर के सलाहकार मिखाइलो पोदोलिक ने यह जानकारी दी है। बातचीत में मुज़ाकरातकारों ने ह्यूमन कॉरिडोर के जरिए लोगों तक रसद पहुंचाने को लेकर मुस्बत चर्चा की। बता दें आपको कि इससे पहले भी दो दौर की बातचीत बेनतीजा रही थी। ऐसे में तीसरे दौर की बातचीत से काफी उम्मीदें हैं कि शायद दोनों मुल्क जंग रोकने को लेकर राजी हो जाएं। रूस यूक्रेन जंग को लेकर दोनों ममालिक के बीच तीसरे दौर की बातचीत खत्म हो चुकी है।